अगर आपको एक्चुअल में एक ethical Hacker बनना है तो आपको प्रैक्टिकली ethical hacking परफॉर्म करना पड़ेगा। सिर्फ थियोरेटिकली नॉलेज गेन करने से आप एक सक्सेसफुल ethical Hacker नहीं बन सकती, क्योंकि जब आप प्रैक्टिकली किसी भी चीज को इम्प्लीमेंट करते हैं तभी आप उस फील्ड के अंदर सक्सेसफुल होते हैं। तो देखो, एक ethical Hacker के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है उसका hacking lab, जहां पर वो तरह तरह की रिसर्च करता है एंड अपनी hacking स्किल को प्रैक्टिस करता है। तो welcome back to this video. ये हमारा ethical hacking सीरीज का दूसरा वीडियो है, जहां पर हम अपना hacking lab को सेटअप करेंगे। इस वीडियो को देखने से पहले अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको पहला वीडियो का लिंक मिल जाएगा एंड उसके साथ साथ एंटायर ethical hacking playlist की लिंक भी मिल जाएगा, जहां से आप एंटायर ethical hacking playlist को एक्सेस कर सकते हो। तो जाओ सबसे पहले आप पहला वीडियो को देखो, देन उसके बाद आप इस वीडियो को फॉलो करके खुद की hacking lab setup कर सकते हो। तो देखो, इस वीडियो के अंदर हम जो लैब क्रिएट करेंगे, इस लैब को हम इस एंटायर playlist के दौरान यूज करेंगे। एंड इस वीडियो के अंदर हम एक नहीं, दो नहीं, बल्कि फाइव डिफरेंट तरह की मशीन को इंस्टॉल करेंगे, जहां पर हम डिफरेंट डिफरेंट तरह की टेक्निक्स को सीखेंगे, मेथड को सीखेंगे एंड अपने ethical hacking जर्नी को कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे इस एंटायर playlist को एक्सेस करने के लिए। एंड दोस्तों, आप अपना नाम एंड लोकेशन नीचे कमेंट जरूर करें ताकि मुझे भी पता चले कि वीडियो कहां तक पहुंच रहा है। तो देखो, यहाँ पर हम सारी मशीन को, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को VMware वर्कस्टेशन पर इंस्टॉल करेंगे। तो ये जो VMware वर्कस्टेशन है, ये बेसिकली एक वर्चुअल मशीन है जहां पर हम डिफरेंट डिफरेंट तरह की ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम kali linux को इंस्टॉल करते हैं इसके अंदर। तो बिना टाइम वेस्ट किए मैं फटाफट से क्रोम को ओपन कर लेता हूं एंड यहाँ पर सबसे पहले आपको FDM download लिखकर सर्च करना है। तो यहाँ पर जो सबसे पहले नंबर का वेबसाइट है इसको ओपन कर लेना है एंड यहाँ से इस FDM software को डाउनलोड कर लेना है। तो बेसिकली FDM एक फ्री डाउनलोड मैनेजर है जिसकी हेल्प से हम किसी भी फाइल को बहुत ही फास्ट स्पीड में डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी इस सॉफ्टवेयर को किस तरह से यूज किया जाता है वो हम आगे देखेंगे। तो डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको इसको ओपन करना है, देन यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है, देन यहाँ पर नेक्स्ट, देन फिर नेक्स्ट, देन फिर नेक्स्ट पर क्लिक करना है, देन यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेना है। देन जैसे ही इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा, देन यहाँ पर आपको फिनिश पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो FDM software download हो गया है, यहाँ पर शो कर रहा है। तो सबसे पहले मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ कि ये किस तरह से काम करता है। तो यहाँ पर देख सकते हो इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से है। तो नेक्स्ट हमको डाउनलोड करना है VMware वर्कस्टेशन।
तो सिंपली मैं यहाँ पर VMware work station लिख के सर्च कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो पहला नंबर का वेबसाइट है इसे ओपन करना है। देन सिंपली इस वेबसाइट को थोड़ा सा स्क्रॉल करना है एंड नीचे आना है एंड यहाँ पर जो डाउनलोड नाउ लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक करना है। तो इससे क्या होगा, VMware जो हमारा वर्चुअल मशीन है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। बट मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ से मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। आपको इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। देन उसके बाद हमें डाउनलोड करना है kali linux की आईएसओ फाइल। तो उसके लिए आपको सिंपली kali linux लिखना है एंड सर्च करना है। तो यहाँ पर kali linux का जो ऑफिशियल साइट है शो करेगा, इसको सिंपली ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर जो डाउनलोड बटन शो कर रहा है यहाँ पर क्लिक करना है। देन हमें वर्चुअल मशीन के लिए डाउनलोड करना है, तो यहाँ पर आपको वर्चुअल मशीन के ऊपर क्लिक करना है। देन यहाँ से हमें आप VMware जो लिखा हुआ है यहाँ से हमें kali linux के आईएसओ फाइल को डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर जो डाउनलोड बटन है यहाँ पर क्लिक आप जैसे ही करेंगे ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। बट यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ ये बहुत स्लो तरह से डाउनलोड होता है। तो यहाँ से आपको जल्दी डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर टोरेंट जो लिखा हुआ है यहाँ पर राइट क्लिक करना है। देन कॉपी लिंक एड्रेस पर क्लिक करके यहाँ से डाउनलोड लिंक को कॉपी कर लेना है। देन यहाँ पर काम आएगा FDM सॉफ्टवेयर। सिंपली आपको FDM को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर जो प्लस आइकन है यहाँ पर क्लिक करना है। तो ऑटोमेटिकली आपने जो लिंक कॉपी किया है वो यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। देन यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। तो ये छोटा सा क्वेरी जनरेट करेगा कि ये लिंक सही है या नहीं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड ऑप्शन शो करेगा, आपको सिंपली डाउनलोड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर kali linux का आईएसओ फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये भी मेरे पास पहले से ही है, मैं यहाँ पर पॉज कर देता हूँ, बट आपको इस फाइल को डाउनलोड करना है। तो ये दोनों चीज़ें डाउनलोड हो जाने के बाद अब चलिए हम चलते हैं इंस्टॉलेशन के प्रोसेस के अंदर। तो ये दोनों चीज़ें डाउनलोड होने के बाद सबसे पहले हम VMware को इंस्टॉल करेंगे। तो मैं यहाँ से फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ एंड जहाँ पर भी मैंने डाउनलोड किया है उस फोल्डर के अंदर आ जाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो VMware वर्कस्टेशन है। सिंपली आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है एंड रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करना है। तो बेसिकली यहाँ पर इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। आपको थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगता है, आपको आपको किसी भी प्रोग्राम को क्लोज नहीं करना है। देन यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आई एक्सेप्ट दिस एग्रीमेंट पर क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको ये जो एनहांस कीबोर्ड ड्राइवर है इसको भी आपको टिक कर देना है। देन आपको फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देन फिर से नेक्स्ट, देन फिर से नेक्स्ट, देन आपको यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे तो ये जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है ये स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। उसके बाद इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं। तो इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर फिनिश पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सिस्टम को रिबूट करने के लिए कहेगा, तो सिंपली आपको यहाँ पर येस पर क्लिक करना है, तो आपका सिस्टम रिबूट हो जाएगा। देन उसके बाद आपका सिस्टम जैसे ही ओपन होगा आपको सिंपली VMware वर्कस्टेशन को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपको लाइसेंस की मांगेगा, तो इसके लिए भी हमारे पास जुगाड़ है। तो उसके लिए आप क्रोम को ओपन करें एंड यहाँ पर सर्च करें VMware workstation 17 Pro license की। तो यहाँ पर आपको गिटहब का एक रिजल्ट शो करेगा। इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर आपको वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट की मिल जाएगा। आप वन बाय वन हर एक प्रोडक्ट की को यहाँ से कॉपी कर कर कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो। कोई ना कोई प्रोडक्ट की यहाँ पर काम में आ जाएगा। तो इस तरह से आप VMware को एक्टिवेट कर सकते हो लाइफ टाइम के लिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरा VMware एक्टिवेट हो गया है। देन उसके बाद आपको kali linux का जो ISO फाइल है उसको एक्सट्रैक्ट करना है। तो सिंपली मैं फाइल मैनेजर को ओपन करता हूँ। देन यहाँ पर राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट हियर पर क्लिक करके मैं इस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। देन सिंपली वापस से आपको VMware को ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर एक ऑप्शन शो करेगा ओपन ए वर्चुअल मशीन, यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको ISO फाइल जो भी हमारा kali linux का है उसको सिलेक्ट करना पड़ता है। तो मैं सिंपली तो मैं यहाँ पर जो kali linux का ISO फाइल है इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ध्यान रखें आप जिस फोल्डर पर स्टोर किए हैं उस ISO फाइल को वहाँ से आप उस ISO फाइल को सिलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पर ओपन पर क्लिक करके इस फाइल को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एडिट वर्चुअल मशीन सेटिंग पर क्लिक करना है एंड अपने हिसाब से, अपने सिस्टम के हिसाब से आप इसकी रैम को आप इसकी रैम को इंक्रीज कर सकते हो, आप इसकी हार्ड डिस्क की साइज को इंक्रीज कर सकते हो एंड आप इसकी नेटवर्क एडेप्टर को भी चेंज कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर नेट कनेक्शन है तो मैं इसे रहने देता हूँ। बस इतना करने के बाद आपको power on this virtual machine पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारा काली मशीन ओपन होना स्टार्ट हो गया है। तो थोड़ा टाइम लगेगा, आपको यहाँ पर वेट करना है, एक या दो मिनट लगेगा। तो जैसे ही कंप्लीटली ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। तो यहाँ पर आपको user name and password enter करना है। तो डिफॉल्ट यूजर नेम काली होता है एंड डिफॉल्ट पासवर्ड भी काली होता है। आप दोनों जगह काली लिखकर kali linux को ओपन कर सकती हो।
तो यहाँ पर देख सकते हो kali linux कंप्लीटली ओपन हो गया है। तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आपको टर्मिनल को यहाँ पर ओपन कर लेना है एंड सिंपली आपको यहाँ पर सुडो एसयू लिखना है, एंटर करना है। देन उसके बाद पासवर्ड आपको देना पड़ेगा, तो पासवर्ड के अंदर आपको काली लिखना है, देन एंटर प्रेस करना है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ ये आपको थोड़ी देर बाद पता चल जाएगा। तो जैसे ही आप यहाँ पर सुपर यूजर मोड पर चले आते हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा है root at the rate Kali red colour में, यानी कि आप सुपर यूजर मोड पर चले आए हो। देन यहाँ पर आपको अपने सिस्टम को अपग्रेड कर लेना है। तो सिंपली आपको apt upgrade लिखना है, एंटर प्रेस करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो अपग्रेडेशन, अपग्रेडेशन स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर थोड़ी सी एरर शो कर रहा है क्योंकि हमें अपग्रेड करने से पहले अपडेट करना पड़ता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर apt update command को एक बार रन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर अपडेट स्टार्ट हो गया है। थोड़ा टाइम लगेगा बट आपको अपडेट कर लेना है, तभी आप अच्छे से kali linux को यूज कर पाएंगे। तो मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ। तो यहाँ पर कम्प्लीटली मेरा kali linux अपडेट हो गया है। देन उसके बाद आपको और एक कमांड रन करना है जो कि apt upgrade। तो सिंपली मैं यहाँ पर लिखता हूँ apt upgrade। देन जैसे ही मैं एंटर प्रेस करता हूँ अपग्रेडेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो अपग्रेडेशन प्रोसेस थोड़ा सा टाइम लेता है, आप वेट कीजिए, लगभग 20 मिनट से 25 मिनट का टाइम लेता है। आप वेट कीजिए एंड अपनी सिस्टम को कम्प्लीटली अपग्रेड कर लीजिए, तभी आप kali linux को अच्छे से यूज कर पाएंगे। ओके, तो ये तो हो गया kali linux की इंस्टॉलेशन प्रोसेस। नेक्स्ट हम बात करते हैं किस तरह से हम वल्नरेबल मशीन को इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हम mr.robot को इंस्टॉल करेंगे जो कि एक वल्नरेबल मशीन है। तो mr.robot को इंस्टॉल करने के लिए हमें चाहिए इसका मशीन। तो सिंपली मैं गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूं। देन यहाँ पर आपको सर्च करना है mr.robot बॉल हॉफ। देन जैसे ही आप सर्च करेंगे यहाँ पर जो सबसे पहला नंबर का वेबसाइट है, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर mr.robot को डाउनलोड करने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। ये बॉल हॉप का ऑफिशियल पेज है। यहाँ पर डिफरेंट तरह की वल्नरेबल मशीन मिल जाएगा जिनको आप डाउनलोड करके अपनी वर्चुअल मशीन के अंदर अपनी hacking स्किल को प्रैक्टिस कर सकते हो। तो mr.robot को डाउनलोड करने से पहले थोड़ी बहुत इसके बारे में जान लेते हैं। जैसे कि ये based on show Mr Robot, यानी कि जो mr.robot एक वेब सीरीज है उसके ऊपर ये बेस है। इस मशीन के अंदर आपको थ्री डिफरेंट हिडन की को फाइंड आउट करना होता है जो कि बहुत ही डिफिकल्ट है। यानी कि जैसे कि आप CTF खेलते हैं कैप्चर दी फ्लैग, ठीक उसी तरह से यहाँ पर आपको थ्री डिफरेंट फ्लैग को कलेक्ट करना पड़ता है जो कि बहुत डिफिकल्ट नहीं है बट थोड़ा सा डिफिकल्ट है। तो ये basically beginner and intermediate level के लिए डिजाइन किया गया है। तो इसका साइज है 704 MB, तो इसे आपको डाउनलोड करना है। तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है, तो ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा।
तो मैंने पहले से इसे डाउनलोड कर रखा है, तो मैं यहाँ पर कैंसिल कर देता हूँ। बट यहाँ पर आप जैसे ही सेव पर क्लिक करेंगे इसका डाउनलोडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको इस मशीन को डाउनलोड कर लेना है। और एक बात, अगर आपकी डाउनलोडिंग प्रोसेस बहुत स्लो है तो आप एफ डी एम सॉफ्टवेयर को भी यूज में ले सकते हो। सिंपली आपको इस लिंक को कॉपी कर लेना है और क्या करना है, आपको सिंपली एफ डी एम को ओपन करना है। तो यहाँ पर प्लस बटन पर क्लिक करना है। तो आपने जो लिंक कॉपी किया है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिलअप हो जाएगा। देन सिंपली आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। देन आप जैसे ही यहाँ पर डाउनलोड बटन है, इस डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। बट मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो MrRobot डॉट ओ बी ए। तो आपको इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। तो इस फाइल को डाउनलोड कर लेने के बाद आपको उसी लोकेशन पर जाना है जहां पर आपने फाइल को डाउनलोड कर रखा है। तो मैं सिंपली फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूं। देन मैंने डी ड्राइव के अंदर यहाँ पर MrRobot नाम की एक फोल्डर के अंदर मैंने डाउनलोड कर रखा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और एक बात मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, अगर ये फाइल डाउनलोड करते समय आपका फायरवॉल ऑन है या फिर विंडो डिफेंडर ऑन है तो उसे ऑफ कीजिए, वरना ये डाउनलोड नहीं होगा। तो कम्प्लीटली डाउनलोड होने के बाद आपको वी एम वेयर को ओपन करना है। देन यहाँ पर आपको ओपन ए वर्चुअल मशीन पर क्लिक करना है। देन आपने जिस लोकेशन पर MrRobot की फाइल को सेव किया है उस लोकेशन पर आना है। जैसे कि मैंने डी ड्राइव के अंदर MrRobot फोल्डर के अंदर इसको सेव किया था, तो मैं यहाँ पर आ गया हूँ। देन सिंपली आपको इस फाइल को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर ये विंडो आपके सामने शो करेगा। यहाँ पर आप अपनी मशीन का नाम दे सकते हो। तो सिंपली मैं यहाँ पर MrRobot लिख देता हूँ। देन यहाँ पर आपको लोकेशन चूज़ करना है जहाँ पर भी आप इस मशीन को इंस्टॉल करना चाहते हो। तो आपके केस में आप इसे डिफ़ॉल्ट रहने दें, बट मैं यहाँ पर चेंज करता हूँ क्योंकि मेरे पास सी ड्राइव के अंदर ज़्यादा स्पेस नहीं है। तो सिंपली मैं यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ, डी ड्राइव के अंदर मैं इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। देन सिंपली लोकेशन चूज करने के बाद आपको यहाँ पर इंपोर्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर इंपोर्टिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, दो से तीन मिनट लगेगा, आपको यहाँ पर वेट करना है। तो लगभग पाँच मिनट के बाद यहाँ पर कम्प्लीटली इंपोर्ट हो गया है MrRobot। तो देन सिंपली आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, सिंपली आपको power on this virtual machine पर क्लिक करना है। तो इससे हमारा MrRobot virtual machine open हो जाएगा। देन सिंपली आपको यहाँ पर वेट करना है, ये ऑटोमेटिकली बूट ऑफ हो जाएगा। तो ऑल राइट, यहाँ पर देख सकते हो MrRobot जो वर्चुअल मशीन है वो यहाँ पर ओपन हो गया है। तो इस वीडियो में हम जितने भी मशीन को इंस्टॉल करेंगे, आगे आने वाले वीडियो में इन सारी मशीन पर हम प्रैक्टिस करेंगे एंड यहाँ पर जितने भी हिडन की है उनको फाइंड आउट करेंगे। तो चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट मशीन को इंस्टॉल करने के लिए जो है TheMatrixVM। तो उसके लिए भी मुझे सिंपली गूगल क्रोम को ओपन करना पड़ेगा। देन यहाँ पर आपको लिखना है top ten one level machine and search करना है।
तो यहाँ पर आपको दो नंबर पर एक रिजल्ट शो करेगा, वल्नरेबल मशीन फ्री डाउनलोड। इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर सोर्स फॉग का वेबसाइट ओपन हो गया है। देन स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। तो यहाँ पर आपको TheMatrixVM शो करेगा, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है। देन यहाँ पर TheMatrixVM का पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ से आप इसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन जान सकते हो एंड इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा है, इस मशीन को बनाया गया है बूट टू रूट चैलेंज के लिए, जो कि बिगिनर लेवल पर है। ये एक OVA फाइल है जो कि आप इजीली VMware पर ओपन कर सकते हो। देन यहाँ पर आपको वन बाय वन हर एक इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा, जिससे आप इस एंटायर मशीन को इंस्टॉल कर सकते हो एंड किस तरह से यहाँ पर आपको फ्लैग को ढूंढना है, वल्नरेबिलिटीज को फाइंड आउट करना है, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगा जहाँ से आप सीख सकते हो। तो सिंपली आपको यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करना है एंड इसे डाउनलोड कर लेना है। तो मेरे पास ये पहले से ही डाउनलोडेड है, तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। तो मैं यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। तो आपको इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है एंड जैसे ही डाउनलोड कंप्लीट हो जाए आपको सिंपली फाइल मैनेजर को ओपन करना है एंड जिस लोकेशन पर आपने इस फाइल को डाउनलोड किया है उस लोकेशन पर जाना है। जैसे कि मैं यहाँ पर डाउनलोड किया है इसको डी ड्राइव के अंदर जो दी मैट्रिक्स फोल्डर है वहाँ पर, तो देख सकते हो यहाँ पर जिप फाइल डाउनलोड हो गया है। देन सिंपली जिप फाइल के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, देन एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने पहले से इसको एक्सट्रैक्ट कर रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हो TheMatrix OVA file. Then इतना करने के बाद आपको फिर से वर्चुअल मशीन को ओपन कर लेना है। तो मैं वर्चुअल मशीन को ओपन कर लेता हूँ। देन अगेन आपको यहाँ पर ओपन ए वर्चुअल मशीन पर क्लिक करना है। देन आपने जिस लोकेशन पर द मैट्रिक्स का फाइल को सेव किया है उस लोकेशन पर जाना है। तो मैं डी ड्राइव के अंदर दी मैट्रिक्स जो फोल्डर है वहाँ पर सेव किया हूँ, तो मैं वहाँ पर आता हूँ। देन यहाँ पर आपको OVA फाइल शो करेगा, इसको सिलेक्ट कर लेना, सिलेक्ट कर लेना। देन यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देना। तो ये भी यहाँ पर ओपन हो गया है। आपको सिंपली यहाँ पर इसका नाम देना है, तो मैं यहाँ पर देता हूँ TheMatrix, दी मैट्रिक्स। देन फिर से आपको नीचे इंस्टॉलेशन लोकेशन चूज करना है। आपके केस में ये डिफॉल्ट रहेगा, बट मैं यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ क्योंकि मेरे सी ड्राइव के अंदर ज़्यादा स्पेस नहीं है। तो मैं यहाँ पर डी ड्राइव के अंदर इसको इंस्टॉल करूँगा। तो सिंपली डी ड्राइव के अंदर जाता हूँ। देन यहाँ पर एक फोल्डर है वी एम लैब, देन यहाँ पर एक फोल्डर और है द मैट्रिक्स, इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। देन सिंपली आपको यहाँ पर इंपोर्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर इंपोर्टिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा। ये भी दो से चार मिनट का टाइम लेगा, बट आपको वेट करना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो कम्प्लीटली इंपोर्ट हो गया है। देन आपको सिंपली यहाँ पर power on this virtual machine पर क्लिक करना है। तो इसका बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर भी आपको थोड़ी टाइम तक वेट करना है, ये ऑटोमेटिकली बूट ऑफ हो जाएगा।
देख सकते हो यहाँ पर बूटअप हो गया है। तो अभी इसका कोई भी काम नहीं है, तो मैं यहाँ पर इसको शट डाउन कर देता हूँ। तो नेक्स्ट हमें इंस्टॉल करना है Metasploitable 2, जो कि एक वल्नरेबल मशीन है। तो उसके लिए भी मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। देन यहाँ पर आपको सर्च करना है Metasploitable 2 मशीन डाउनलोड। तो जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पर आपको रैपिडो रैपिड 7 का जो वेबसाइट है वो शो करेगा Metasploitable 2 नाम से। एंड उसके नीचे आपको वल्न हब का ये वेबसाइट शो करेगा। आप इनमें से किसी भी एक वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। मैं सोर्स फॉग जो वेबसाइट है यहाँ से डाउनलोड करता हूँ। तो यहाँ पर मेटास्प्लॉइट डाउनलोड लिखा है, यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर भी मेटास्प्लॉइटेबल का पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर सिंपली आप डाउनलोड पर क्लिक करके इस मशीन को डाउनलोड कर सकते हो। बट मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, तो अगेन इस प्रोसेस को मैं यहाँ पर कैंसिल कर दूंगा। तो जैसे ही डाउनलोड स्टार्ट होगा मैं कैंसिल कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर कैंसिल पर क्लिक कर देता हूँ, बट आपको इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। देन ये फाइल कंप्लीटली डाउनलोड हो जाने के बाद आपको फिर से अपना फाइल मैनेजर को ओपन करना है। देन उस लोकेशन पर जाना है जहां पर आपने इस फाइल को डाउनलोड किया है। तो मैं इसको डी ड्राइव के अंदर जो Metasploitable, Metasploitable फोल्डर है वहाँ पर मैंने डाउनलोड किया है। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ। देन यहाँ पर जिप फाइल आपको देखने के लिए मिल जाएगा। देन इसी जिप फाइल के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। देन एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको वेट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हो कम्प्लीटली एक्सट्रैक्ट हो गया है, यहाँ पर फोल्डर शो कर रहा है। तो नेक्स्ट आपको फिर से VMware को ओपन करना है। देन यहाँ पर जो ओपन ए वर्चुअल मशीन है यहाँ पर अगेन आपको क्लिक करना है। देन आपको वापस से वही लोकेशन पर जाना है जहाँ पर आपने मेटास्प्लॉइटेबल मशीन को एक्सट्रैक्ट किया है। तो मैं ऊपर आता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर मेटास्प्लॉइटेबल जो फोल्डर है यहाँ पर मैंने एक्सट्रैक्ट किया है, फोल्डर यहाँ पर देख सकते हो। देन इस फोल्डर को आपको ओपन करना है। देन यहाँ पर जो भी फाइल आपको मिलेगा इस फाइल को सिलेक्ट कर लेना है। देन ओपन पर क्लिक कर लेना है। तो देख सकते हो यहाँ पर Metasploitable 2 ओपन हो गया है। देन सिंपली आपको यहाँ पर power on this virtual machine पर क्लिक करना है, जिससे ये बूटिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा आपको वेट करना है, 2 से 4 सेकंड के बाद ये कंप्लीटली बूट ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो कंप्लीटली ओपन हो गया है। तो इसका भी यहाँ पर कोई भी यूज नहीं है, तो अभी हम इसे शट डाउन कर लेते हैं।
तो अभी तक आपने चार मशीन को इंस्टॉल कर लिया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं विंडोज 7 को आप किस तरह से VMware पर इंस्टॉल करेंगे। तो अभी तक आपने चार मशीन को इंस्टॉल कर लिया है VMware के अंदर, बट जो हमारा विंडोज 7 है उसको हम इस वीडियो के अंदर इंस्टॉल नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो गया है। तो प्लीज़ इस वीडियो को देखकर आप इन सारे वल्नरेबल मशीन को एंड kali linux को इंस्टॉल कर लें VMware के अंदर, जिसकी हेल्प से हम एंटायर ethical hacking को सीखेंगे। तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस एंटायर playlist को एक्सेस करने के लिए।